तो दोस्तो हम बताते हैं आपको आज राजस्तान रोल्स ने टौस जीता और राजस्तान के कप्तान सच्जू सेंसन ने टौस जीत कर पहले बल्ले Бाजी का फैसला किया यहां राजस्तान का 200वा IPL मैच है तीम में एक बदलाव जरूर किया गया फ्रेंट बोर्ट यह मैच नहीं केल रहे है और उनकी जगह एडम जमपा को प्लेंग लिए उनमें सामिल किया गया जहां दोस्तों हम आपको बता देता है कि राजस्तान रोयल्स की तरब से जब पारी की शुरुआत की गई तो यह सवी जैस्वाल और जोस बटलर क्रीज पर आए वहीं आकास सिंग ने पहले और में गेंदबाजी की और उन्होंने पहले और में चोधा रंदी है यह सवी ने पहले और में तीन जोके जरूर लगाए जहां दोस्तों हम आपको बता देता है कि यह सवी के तूफानी पारे के दो रंग तीन और के बाद राजस्तान ने बिना कोई विकेट गवाए 42 रंड बना लिये थे और यह सवी और बटलर ने टीम की तेज शुरुआत दिलाई जह यहां दोस्तों हम आपको बता देते हैं कि राजस्तान की मजबूत शुरुआत हुई और उसके चलते यह सवी का अड़ सतक लग चुकाता साथ और के बाद राजस्तान ने बिना किसी विकेट गवाए पीचोतर रं बना लिये थे और पिलाल यह सवी जहिसवाल 26 गेंदों पर 50 रन और जोस बटलर 16 गेंदों पर 24 रन बना कर केल रहे थे लेकिन दोस्तों जब जोस बटलर का विकेट गिरा तो राजस्तान को 90 और में 84 पर पहला जटका लगा और रविंदर चड़े जाने जोस बटलर को सिवम दूबे के हाथों कैच कराया फिर दोस्तों जब और 100 रन के पार पहुंचा तो 11 वी और के बाद राजस्तान ने एक विकेट गवा कर 104 रन बना लिए थे एक वहीं राजस्तान को एक और दो जटके लगे और चोध्वे और में तुसार देश पांडे ने दो विकेट जटके उन्होंने कप्तान संजू सेंसन को इतुराज की गाइड क्वार्ड के हाथों कैच कराया वही 17 गेंदों में 17 रन बना सके थे इसके बाद मैदान पर जम चुके थे यसस्वी जाइसवाल को रहाने के हाथों कैच करवा दिया जिया दोस्तों हम बताते हैं आपको इस मैच के रिगार्डिंग कम्प्लीट कबर बस बने जो भी जानकारी देते हैं वो भी एकदम सटीक जानकारी देते हैं तो गिलाल हम आपको बता देते हैं कि राजस्तान ने चन्नई को 203 रन का लक्षे दिया है और यसस्वी ने 43 गिंदों में 77 रन बनाए है जी हाँ दोस्तों हम आपको बता देते हैं कि राजस्तान रोजिस पचास गेंदों में चियासी रन जोड़े इस साजेदारी को रविंदर जड़े जाने तोड़ा उन्होंने जोस बटलर को सिवम दूबे के हाथों कैच कराया वहें 21 गेंदों में 27 रन बना सके दूसरे चोर पर यससवी ने ताबर तोड शोट लगाए और 26 गेंदों में IPL कर इसके बाद 24 ओर में तुचार देश पांड़े ने दो विकेट जटके उन्होंने पहले कप्ताउं संजु सेम्शन को रितुराइज गाएक वार्ड के हाथों कैच कराया सेम्शन 17 गेंदों में 17 रन बना पाए इसके बाद यससवी को रहाने के हाथों कैच कराया यहां दोस इसके बाद दुरू जुनियल और देश पाडिकल ने पांच विकेट के लिए 21 गेंदों में 48 रन की साज़ेदारी निवाई और दुरू जुनियल 15 गेंदों में 3 चोके और 2 चकों की मदद से 34 रन बना कर आउट हो चुके थे जिहां दोस्तो राजस्तान ने चैन्ने को 32 रन से हरा दिया है अंक तालिका में सिर्ष पर पहुच चुके है संजू संसन की टीम जिहां दोस्तो अब राजस्तान के रजवाडे अंक तालिका में अपना इस्तान नंबर एक पर बना चुके हैं स्वाइपेल 2023 का 37 मैच राजस्तान रोयल्स और चैन्ने सूपर किंग्स के बीच खेला गया यह मुकाबला जेपूर के सवाई मांसिंग स्टेडियम में खेला गया राजस्तान के कप्तान संजू सेंसन ने टाउस जीट कर पहले बल्ले बाजी करने का पैसला किया और राजस्तान रोयल्स ने पहले बल्ले बाजी करते हुए दुहाँ धारपारी की शुरुवात की और 20 अवर में 5 विकेट गवा कर 202 रन बना लिये थे जिहां दोस्तों जवाब में चैन्ने की टीम 20 अवर में 6 विकेट गवा कर 170 रन ही बना सकी या दोस्तों हम बताते हैं आपको इस मैच के रिगार्डिंग कम्पलीट इंपॉर्मेशन बस आप बने रहीएगा वीडियो में अंत तक और जिहां दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जुरूर प्रेस कर देना तो दूस्तों राजस्तान ने चैन्ने को 32 रन से हरा दिया है आईकेल 237 मैच में राजस्तान रोल्स ने चैन्ने सूपर किंग्स को 32 रन से हरा दिया तव जीत कर पहले बल्ले बाजी करते हुए राजस्तान ने 20 अवर में 5 विकेट गवा कर 202 रन बनाए यसस्वी जैस्वाल ने 43 गेंदों में 77 रन बनाए जवाब में चैन्नाई की टीम 20 अवर में 6 विकेट गवा कर 170 रन ही बना सकी शिवाम डूबे ने 33 गेंदों में 52 रन बनाए वहीं रितुराज गाइक वाड ने 29 गेंदों में 47 रन की पारी के लिए यह राजस्तान का IPL में 200 वह मैस था और उन्होंने जैपुर के सवाइमान सिंग स्टेडियम में IPL में इतिहास में पहली बार 200 पलस का स्कूर बनाया पिर वह बड़ी जीत भी हांसिल की जी हां दोस्तों हम आपको बता देते हैं इस जीत के साथ राजस्तान के टीम 8 मैचों में 5 जीत और 10 अंकों के साथ अंक तालिका में सिर्ष पर पहुँच गई है उसने सिर्फ तीन मैच गवाय है वहीं चेन्नाई के टीम आठ मैचों में 5 जीत और तीन हार के साथ अंक तालिका में तीसरे इस्थान पर लुड़क गई है दूसरे इस्तान की बात नहीं जाए तो दूसरे इस्तान पर चैन्नाई से बहतर रन रेट और दस अंग के साथ गुजरा टाइटन्स है चैन्नाई को अगला मैच रविवार को पंजाब किंग्स के खिलाब चेपक में केलना है वही राजस्तान को रविवार को ही मुंबई इं दूसरे जहां पर चैन्नाई सुपर किंग्स को एक बार फिर से हार का सामना करना पड़ा है तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक किजेगा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जुरुर प्रेस कर दीजे जिरा